नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। उत्तर प्रदेश पर नज़र इसलिए है, खासतौर पर पिछले दो से तीन महीने की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो क्राइम देखने को मिला और उसके बाद जो पुलिस का एक्शन देखने को मिला, एसटीएफ का एक्शन देखने को मिला, इससे कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश जो है चर्चाओं में है, जहां पर एक तबका है जो इसको सही ठहरा रहा है और वहीं दूसरा तबका है विपक्ष का जो इसको जो है इसको लेकर के राजनीति कर रहा है। लेकिन आइए पुलिस के कंडक्ट के बारे में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश में जो पूर्व में डीजीपी रह चुके हैं विक्रम सिंह सर। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। अ, सर, अगर बात की जाए, अ, लगातार यहाँ पर उत्तर प्रदेश से कुछ ना कुछ खबर जो है वो पुलिस से जुड़ी आती रहती है, लेकिन इस समय सबसे बड़ी खबर चल रही है Atiq Ahmed और अशरफ के, अ, जो हत्याकांड को लेकर के, और कहीं ना कहीं पुलिस की भूमिका पर सर सवाल उठाए जा रहे हैं। आप भी वहाँ पर जो है काफ़ी लंबे समय तक रह चुके हैं, अ, क्या इसमें आपका रिएक्शन है सर? कैसे जो है इसमें कहाँ खामी रहेगी?
इसमें खामी जो है केवल एक खामी है कि पुलिस अभिरक्षा में अतीक और अशरफ की हत्या, लेकिन अतीक और अशरफ को जिस प्रकार बरेली और साबरमती जेल से ले आए, वापस ले गए, फिर ले आए, उसमें कोई त्रुटि नहीं है। जिस प्रकार प्रोफेशनल तरीके से इनको सजा करवाई गई उसमें कोई त्रुटि नहीं, उसके लिए UP Police बधाई का पात्र है। दुर्भाग्य और कष्ट इस बात का है, जो अच्छा कार्य है उसकी चर्चा नहीं। दो हत्यारे आकर के सरेआम अतीक और अशरफ की हत्या कर देते हैं, जो कि अत्यंत आपत्तिजनक है, जिसमें कि कार्रवाई होनी चाहिए, कदाचित हो भी रही है, न्यायिक आयोग भी बैठा है, इसकी तो खैर भर्त्सनीय है, निंदनीय है, लेकिन जो कार्रवाई UP Police ने की है वो अत्यंत प्रशंसनीय है, कम से कम मेरे मन में कोई संशय नहीं है।
बिल्कुल, लगातार, अ, इसी चीज़ को लेकर हम भी चर्चा चला रहे हैं कि आज एक तबका है जो भारत रत्न की मांग भी कर रहा है, यहाँ पर Atiq Ahmed के लिए कह रहा है राजकीय सम्मान होना चाहिए, लेकिन वो जो दो पुलिस वाले भी थे उमेश पाल के साथ, संदीप निषाद और राघवेंद्र सिंह, बहुत से लोगों को उनका नाम भी याद नहीं है और उनके बारे में कोई चर्चा भी नहीं कर रहा है। उन्होंने भी तो उमेश पाल के साथ अपना बलिदान दिया है।
पुलिसकर्मी तो अपनी जान न्यौछावर करने के लिए ही पुलिस में भर्ती होता है, और ये दो पुलिसकर्मी ये हमारे शहीद हैं, वास्तविक ये सम्मानीय है, इनका परिवार सम्मानीय है, लेकिन उनकी चर्चा हम यूं नहीं करते हैं। बात जरा गौर से समझें, उसमें कोई राजनीतिक लाभ नहीं है, तो जहां लाभ नहीं वहां हमारे राज अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए राजनीतिक मित्र वहां नहीं जाते हैं। इसमें सरासर राजनीतिक लाभ दिख रहा है। अतीक जी, ओसामा जी, हाफिज जी, राजनीतिक लाभ दिख रहा है। और एक दुर्दांत माफिया के लिए आप इतना आपको दर्द है, कोई जाके तिरंगा चढ़ा रहा है वहां के उसकी कब्र पे, कोई कह रहा है कि वो शहीद हैं, शहीद अतीक और अशरफ। इससे ज्यादा लज्जाजनक, शर्मनाक कोई बात हो नहीं सकती कि डकैतों को, माफियाओं और हत्यारों को हम महिमा मंडित कर रहे हैं।
अ, सर, आप भी, अ, दो साल से ज़्यादा समय तक डीजीपी रहे उत्तर प्रदेश के, दो हज़ार सात से दो हज़ार नौ तक, और उस समय कहीं ना कहीं ये जो है अपनी चरम सीमा पर इनका जो है, अ, माफियागिरी चल रही थी। अ, तो उस समय के कुछ ऐसे किस्से जो कभी नहीं सुने देश ने, लेकिन आपने जो है वो एक्सपीरियंस किए होंगे, जो कभी जो है देश के सामने नहीं आए होंगे, वो आप हमारी जनता को बताइए।
जिस मुकदमे में इनको सजा हुई थी वो मैंने लिखवाया था।
दूसरी चीज, गैंगस्टर एक्ट में मुकदमा लिखाया था, उनकी संपत्ति अटैच की थी, इनको भेजा था जेल। उसके बाद इनकी पत्नी शाइस्ता बेगम जो फरारी मुलजिम है और अपने बेटे असद जो मारा जा चुका है, लगभग शायद छह साल का बच्चा था, उसको लेकर के आई थी रहम की भीख मांगने। ये किसी को मालूम नहीं, न ये बताने जाने वाली बात है, लेकिन जहां इच्छा शक्ति होती है वहां सब कुछ संभव है। यही काम अगर उन्नीस सौ अस्सी में हो गया होता तो ये गमले का सपोला ये अजगर न बन पाता।
क्योंकि 44 साल का लंबा जो है आपराधिक इतिहास है और अब जाकर के 2023 में 28 मार्च को पहली बार सजा सुनाई गई है कोर्ट की तरफ से।
जाहिर है सौ मुकदमे में सजा नहीं सुनाई। और आप इंतजार किस बात का कर रहे थे, मैं जानना चाहूंगा। जिन लोगों ने इसको एक ऑक्सीजन दी है, महिमा मंडित किया है, इसके घर आते जाते थे, इससे उपकृत हुए। मैं पुलिसकर्मी ही नहीं कह रहा हूं, प्रशासनिक अधिकारी और राजनेता, राजनेता भी कवरिंग फायर दे रहे हैं। गूगल सब देख रहा है, गूगल से हम पकड़वा देंगे आपको। किसको धमकी दे रहे हैं आप? सरकार जब बदलेगी तो जिन लोगों ने गलत काम किया, प्रताड़ित किया, उनको हम देख लेंगे। अब वक्त आ गया है कि आपको भी देख लें।
उसके अलावा अगर बात की जाए तो यहाँ पर लगातार बहुत से लोग जो है वो ये भी बातें कर रहे हैं कि जैसे हम जानते हैं जेड प्लस प्लस सिक्योरिटी जो है बढ़ा दी गई है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की, तो बहुत से जो कुछ एक विशेष समुदाय से आते हैं वो आकर के बोल रहे हैं कि अगर दूध पिया है माँ का तो अकेले आ जाओ, पुलिस को पीछे छोड़ दो, फिर हम दिखाते हैं। तो एक तो यानी कि माफियाओं के लिए इतना प्यार और ऊपर से ऐसी धमकियां जो है लगातार आ रही हैं।
ये देखिए, सिरफिरों का इलाज एक ही है, कानून के तहत ऐसी कार्रवाई कर दें कि एक नज़ीर और इतिहास बने। मुझे नहीं मालूम आप किस वक्तव्य की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर किसी ने धमकाया है मुख्यमंत्री को तो मेरा परामर्श होगा कि उसमें अपराध पंजीकृत के इनको भेजें जेल और रासुका के अंतर्गत इनको करें निरुद्ध, जिस सारी हेकड़ी और दबंगई वहीं की हो जाएगी। सुरक्षा तो खैर होनी ही चाहिए, सबकी होनी चाहिए, लेकिन जो धमकी दे धपाटे की बात कर रहा है उसका इलाज पुलिस के पास है।
सर, रासुका की आप बात करें, एनएसए पर पहले भी हमने सुना है काफ़ी बार आपका एनएसए पर काफ़ी स्ट्रांग ओपिनियन रहा है कि एनएसए लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये खास तौर पर जो नए अपराधी बनकर के सामने आए, जो ये तीन है ये भी कुछ ऐसे ही लग रहे हैं कि अपना बड़ा नाम करना चाहते थे।
जी, रासुका मैं इसलिए कहता हूं कि जब तक कोई ये महंगे वकील करें, इससे पहले कि रासुका में एक साल का इनका इंतजाम हो जाए, फिर एक साल की मोहलत आपको मिल जाती है जिसके अंतर्गत जमानत नहीं होती है, और एक साल में रहते हैं जेल और आपराधिक इतिहास और हिस्ट्री शीटर, तीन प्रसाद तो तुरंत मिल जाते हैं। यूपी गैंगस्टर्स एक्ट मेरी संस्तुतियों की धारा चौदह एक में चल अचल संपत्ति जो कि अतीक के मैंने किया था, वो इनकी भी कर दीजिए। ये कौन है दुस्साहसिक आदमी, मैं नहीं जानता, ना मैं जानना चाहूंगा ये कौन है, लेकिन इसकी जानकारी आपके चैनल के माध्यम अगर किसी ने इतना दुस्साहस किया है तो उसके परिणाम भोगने के लिए फिर कहें, एक तरफा कार्रवाई एक बिरादरी के खिलाफ हो रही है। पूर्व इस बिरादरी का एक्स एमपी, अरे इस एमपी जितना खून बेगुनाहों का बहाया है, उसके बारे में इस एक्स एमपी के बारे में प्रकाश डालें। इसने जितने लोगों को अगवा किया है, मदरसे की बच्चियों के साथ बलात्कार किया है, इस एक्स बिरादरी के एमपी, एक्स एमपी का वो भी तो प्रकाश डालिए। दूध के धुले हैं,
सर बिल्कुल, जो ये आपने मदरसे की बात की है, मैं खुद Prayagraj गया था, वहीं पर मेरे को ये बात सुनने को मिल रही है और कोई भी जो है इस बारे में बात ही नहीं करता है वो मदरसा कांड के बारे में।
कैसे करेगा? इनका इतना भय और आतंक था। दूसरी बच्चियों की और उनके जो वालदैन थे उनकी शर्मिंदगी की वजह से। ये तो सब जग जाहिर होना चाहिए। आप इसको बताइए कि कितने नीच और जलील और पाशविक ये, ये लोग हैं। अब उनके एक्स एमपी इस बिरादरी के, उनके परिवार के ऊपर आपको बड़ा नाज है कि उनको भारत रत्न दिया जाए।
सर उसके अलावा अगर बात की जाए, हमने पहले सुना विकास दुबे एनकाउंटर में भी कहा गया फर्जी एनकाउंटर है, वो तो मैजिस्ट्रियल जांच होती है, उसमें क्लीन चिट मिल गई। इसमें भी अभी एनकाउंटर हुआ था और कुछ ही मिनटों के अंदर जो है बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस की स्टेटमेंट सामने आ गई थी कि फर्जी एनकाउंटर है, फर्जी एनकाउंटर है, वो खुद से ही यानी उन्होंने इसको मान लिया था फर्जी एनकाउंटर।
ये नेता जिनको आप कह रहे हैं ना, ये चूरन बेचने वाले हैं, हारमोनियम लेके चौराहे चौराहे एक ही गाना गाते हैं। मुठभेड़ फर्जी है, पुलिस का जुल्म है और इस बिरादरी के ऊपर जुल्म हो रहा है। जुल्म हो रहा है तो आपके पास बड़े बड़े वकील हैं, जाके सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा लिखा दीजिए, सजा करा दीजिए, वो आप कराएंगे नहीं। विकास दुबे में मजिस्ट्रियल जांच हुई थी, उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नामित एक कमेटी ने, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अवकाश प्राप्त जज और अवकाश प्राप्त पुलिस महानिदेशक के एल गुप्ता साहब थे उसमें। तो बकवास ना करें लोग।
एक आखिरी छोटा सा कमेंट सर लेना चाहूंगा, क्योंकि अब 44 साल का जो आतंक था उसका वो तो खत्म हो चुका है, भाई भी जा चुका है, बेटा जा चुका है, अब सबकी नजरें हैं कि आखिरकार बीवी जो है शाइस्ता परवीन वो कहाँ है, गुड्डू मुस्लिम कहाँ है, और लगातार अलग-अलग खबरें आ रही हैं, कहीं कोई कह रहा है कि कर्नाटक में है, कहीं कोई कह रहा है Prayagraj में, तो क्या लग रहा है कब तक भाग पाएंगे वो?
भागने के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, लेकिन शातिर दिमाग के अपराधियों के साथ बहुत रहे हैं, तो कुछ दिन तक छुप सकते हैं, भूमिगत हो सकते हैं। जाएंगे कहाँ? अगर भूमिगत हो गए तो साम्राज्य जाएगा, जो कि चला गया। ज्यादा दिन रहेंगे, पुरस्कार घोषित अपराधी, कहीं ऐसा ना हो कि जो पुरस्कार घोषित अपराधी पहले जिनकी दुर्गत हुई वो हो। मैं नहीं चाहूंगा। मैं चाहूंगा अपनी हिफाजत चाहते हो नजदीक के थाने न्यायालय में आत्मसमर्पण कर दें।
तो ये सुना आपने हमारे साथ विक्रम सिंह, पूर्व DGP उत्तर प्रदेश, पुलिस, उत्तर प्रदेश राज्य के रहे हैं, और इन्होंने ऐसे ऐसे किस्से भी हमारे साथ शेयर किए जो ना हम जानते हैं ना आप जानते हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत करीबी से Atiq Ahmed का पूरा जो वहाँ पर माफियागिरी का सर्कल चलता था उसको देखा है और उसमें कहीं ना कहीं एक अहम भूमिका इन्होंने निभाई है। आज जो उसकी चीज़ें खुल करके सामने आ रही हैं, आज जो मुकदमे हुए हैं, उसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल विक्रम सिंह सर का है।